चीनी नहीं खानी चाहिए, लेकिन 99% लोग चीनी के पीछे हाथ धो के पड़े हुए हैं। ये चीनी हमको अंग्रेज बनाना सिखा गए और उसके बाद रिफाइंड sugar, इसमें इतने केमिकल, इतना इसमें सल्फर, इतने सब चीजें। भैया जैगरी पाउडर ले लो, आजकल थोड़ा रिफाइंड में भी करना है तो आजकल ब्राउन sugar देते हैं, बहुत महंगा बेचते हैं, ढाई सौ से पाँच सौ रुपये किलो के नाम पर। ये तो सब लूट खसोट है मामला, क्या करें। अब पाँच सौ रुपये कोई sugar का रेट होता है। लेकिन ये जो पढ़े लिखे घरों की लिटरेट इडियट औरतें हैं ना, मैं ब्राउन sugar खाती हूँ, ब्राउन sugar पाँच सौ रुपये वाली। अब इनको ऐसा लगता है पाँच सौ रुपये वाली sugar है ना, इस ये ज़्यादा ही पैसे वाली है। तो आप लोग क्या किया करो, Patanjali का हनी ले लो, गुड़ और शक्कर, शक्कर गुड़ और शक्कर बारह महीने ले सकते हैं। कुछ लोगों को ऐसा है गुड़ शक्कर तो सर्दी में खाए जाते हैं, बाकी में चीनी खाई जाती है। अरे चीनी तो और आग उठाएगी बावले, क्यों खा रहा है? अब शरबत भी बना रहे हैं, शरबत ठंडे ठंडाई के लिए, और ऊपर से डाल रहे हैं चीनी, पित्त को बढ़ाने वाली, गर्मी को आ, आ, शरीर में आग लगाने वाली, शरीर को अंदर से खत्म करने वाली। क्यों डालते हो भाई? हनी डालो, शक्कर डालो। गुड़ को जिनको शरबत बनाना है ना, गुड़ रात को भिगो दो पानी में, और इसका विकल्प है ना गुड़ शक्कर, इसको इसको भी भिगो के खाओ, भिगो कर रख दो रात को, और सुबह शरबत में मिलाओ, दही में मिलाओ, लस्सी में मिलाओ, दूध में मिलाओ। और इसका विकल्प है खजूर भिगो के रख दो, खजूर, मुनक्का, द्राक्ष, अंजीर, ये स्वीटनर के तौर पर अब प्रयोग किए जा रहे हैं। अब जो sugar फ्री के नाम पर जो तुम केमिकल खाते हो बाउलो, छोड़ दो, ये कैंसरस है, sugar फ्री कैंसरस है। सुन लो डायबिटीज वालों, मूर्खों, नादान लोगों, खाते रहते हो sugar फ्री की मोटे मोटे पहाड़ जैसे डले डाल डाल करके, चीनी में उड़ेल उड़ेल के, वो क्या नाम है, चाय में, दूध में, लस्सी में, और क्या नाम है वो sugar फ्री शरबत पीना है। Sugar फ्री कुछ भी नहीं है। एक है जो 300-400 गुना स्वीट स्वीट उसमें होता है, क्या बोलते हैं उसको, स्टीविया।
स्टीविया। लेकिन वो स्टीविया अपने घर में बोलो वो ठीक है, बाकी जितना ये केमिकल वाला सौदा है ये सब बड़ा खतरनाक है, सब उल्टा पुल्टा चल रहा है, छोड़ दो, नहीं तो धीरे धीरे जहर अंदर जाएगा और फिर तेरा पटाखा फूटेगा, फूट रहा है। अब बताओ, आप चीनी, अ, sugar वालों को मीठा खाने की इच्छा हो रही है तो क्या खाएँ? एक खजूर खाओ, ज्यादा नहीं, पांच, चार पांच मुनक्का खाओ, ज्यादा नहीं। शरबत मत पियो, एकदम से जाके घुल जा। धीरे धीरे सब चीजों में कम, आटे में, सभी साग सब्जियों में कहते हैं ना, बड़ा बड़ा मिठास है लौकी में, बड़ी मीठी मिठास सभी चीजों में तो है। जब पाँच या दस परसेंट होता है तो उसकी मिठास वो आपको ज़्यादा महसूस नहीं होता है। जब ये बीस पच्चीस पचास परसेंट हो जाता है आम केले आदि में, तो खजूर आदि में, तो ज़्यादा महसूस होता है। सब चीज़ों में मिठास है। खजूर खा सकते हैं sugar वाले, लेकिन एक बार कंट्रोल करके। सा, हम सारे जितने भी sugar के पेशेंट हैं सबको सेव देते हैं कि नहीं देते? सेव देते हैं, बाद में केला भी खिलाते हैं, बाद में द्राक्ष और खजूर भी खिलाते हैं। एक बार थोड़ा कंट्रोल आ जाने दो। छोटी छोटी चीजों में बदलाव लाओ, आहार में बदलाव लाओ, थोड़ा विचार में बदलाव लाओ। कुछ कुछ खाने पीने में तो ज्यादा तीखा नहीं खाते, लेकिन बोलने में इतने तीखे होते हैं ना, राम राम राम। उनके यहाँ नमक और चीनी खाने की जरूरत ही नहीं, वो बोल करके लोगों का बीपी sugar बढ़ा देते हैं। ऐसा कड़वा कड़वा तीखा तीखा और ऐसा बोलते हैं, पूरे घर का माहौल खराब हो जाता है। आहार, विचार, वाणी, व्यवहार, स्वभाव में बदलाव लाना पड़ेगा।